वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। आज के वीडियो में बात करेंगे बचित्तर नाटक सटीक के बारे में। बचित्तर नाटक जो कि गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी एक बहुत ही बड़ी रचना है। इस नाटक में, इस बचित्तर नाटक में वे खुद की कथा लिखते हैं, खुद का वर्णन करते हैं। सबसे पहला अध्याय इसमें है अकाल उस्तत का। तो गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी कहते हैं कि तो प्रसाद श्री मुखवाक पातशाही दशमी दोहरा। सबसे पहला शब्द यहाँ पे आता है कि नमस्कार श्री खड़क को करो सो हित चित लाए, पूरन करो ग्रंथ एह तुम्हें करो सहाय। तो परमात्मा को कहते हैं कि मैंने खड़क को बहुत ही प्यार से नमस्कार किया है, हे प्रभु आप मेरी सहायता करो, ये जो मैं ग्रंथ लिख रहा हूँ आप इसको पूरा करने में मेरी सहायता करें। गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ये लिखते हैं। गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी श्री अकाल काल जी की उस्तति लिखते हैं, उस भगवान की, उस अकाल पुरख की उस्तति इस पहले अध्याय में लिखते हैं। इसमें कहते हैं कि मैंने खड़क को ही अपना गुरु माना है, खड़क को ही अभी तक सब कुछ माना है, खड़क ही इतनी बलवान है, ये जो भुजा रहित है, ये मूर्खों के दलों को नाश करने वाली है, खड़क दुष्टों के जो टुकड़े करने के समर्थ है, महात्माओं को संतों को सुख देने वाली है, बुरे लोगों को ये कष्ट देने वाली है, बुरे लोगों को मिटा देती है, पापों को दूर कर देती है। मैंने इस तरह की भगवती की शरण ली है। तो दोस्तों गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी किस तरह से अपने शब्दों के साथ उस ईश्वर का शुक्रिया अदा करते हैं। फिर गुरु साहिब उसी ईश्वर से आशीर्वाद लेके उन्हीं के बारे में ग्रंथ लिखते हैं, उसमें अपनी कथा लिखते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप पंक्तियाँ पढ़ रहे हैं अपने स्क्रीन के ऊपर, इसी के साथ आपको नीचे व्याख्या भी लिखी हुई है। व्याख्या पंजाबी में लिखी हुई, अगर आप पंजाबी में नहीं समझ पाते तो मैं आपको इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके इन वीडियो के माध्यम से बताता रहूँगा। साथ ही साथ आप स्क्रीन के ऊपर पढ़ के उसको व्याख्या सहित पढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें काफ़ी सारी ऐसे बातें भी आ जाती हैं जो हमारी समझ के पार हैं, हम उनको नहीं समझ पाते। तो यहाँ पे बताते हैं गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी लिखते हैं आगे कि परमात्मा सदा एक ही ज्योति स्वरूप है, जूनों से रहते वो किसी भी जन्म मरण में नहीं आते हैं। देवताओं से भी बड़ा राजा है, महाराजा है, शरीर के बिना है, सदैव काल तक रहने वाला है, उसका कोई भी रूप नहीं है, वो भेष से भी रहित है, सभी शक्तियों का कर्ता वही है जिसके हाथ में खड़ग है, ऐसे शक्तिवान प्रभु को मेरी नमस्कार है। वही निरंकार विकारों से रहित है, सदैव काल तक निराला है, ना वो बूढ़ा होगा ना जवान और ना ही बाल है, ना वो गरीब है ना अमीर है, ना धनाढ़ है ना गरीब है, उसका कोई रूप नहीं है, कोई निशान नहीं है, उसका कोई रंग नहीं है, उसका कि, उसका किसी के साथ प्रेम है, वह बेअंत है, वह किसी भी भेष से अलग है। ऐसे परमात्मा को मेरी नमस्कार है। उसका कोई रूप नहीं, निशान नहीं, कोई रंग नहीं, किसी के साथ प्यार है, उसका नाम कोई है ही नहीं, ना ही वो कोई जगह है। महाज्योति स्वरूप में प्रकाश जैसे दिख रहे हैं। इसके बाद कहते हैं कि इसका कोई भी दिखने वाला भाव नहीं, उसका कोई भी भेष नहीं है, आकार रहित है, सदा ही रहने वाला है, जोगियों से भी बड़ा जोगी है, ऐसे परम पवित्र परमात्मा को मेरी नमस्कार है। वह अजित है, उसका कोई भेद नहीं डाल सकता, उसका कोई ठिकाना भी नहीं है। जोगियों का भी बड़ा जोगी है, भोगियों से बड़ा भोगी है, उसका लेखा जोखा कोई नहीं कर सकता, भेष रहित है, गिनती में उसको ला नहीं सकते, उसका कोई याद नहीं है, कोई अंत नहीं है। वह पवित्र है और वह आपहुँच है, वही सभी झगड़ों से रहित है, सभी झगड़ों से दूर है। उन वह सभी का आरंभ है और वही सभी का अंत है, परंतु उसका आरंभ कोई नहीं है, उसका अंत कोई नहीं है, वह किसी भी गिनती में नहीं आता है। वही धरती का मालिक है, वही महान है और उसमें ना गुस्सा है, ना शंका है, ना दगा है और ना ही मोह है। उसमें काम क्रोध नहीं है, जूनों से भी वो रहित है, वो किसी को दिखाई नहीं देता है। वही प्रभु निर्लेप है, पवित्र है, शुद्ध है, सनातन है, वही अजित है, वही उसका कोई भेद नहीं डाल पाया है। वही तीनों कालों में रहने वाला विचरता है, भाव यानी कि भविष्य, वर्तमान और भूतकाल, हर जगह वह सहाय है, उसका कोई भी शोक नहीं है, उसे कोई भी रोक नहीं है। परमात्मा नवीन है, काल नवीन है, वह जन्मों से रहित है, सभी की सहायता करता है, महान चतुर है। परमात्मा तीनों कालों का व्यापक है, निर्विकार है, अभोग है, प्रभु है, मेरी नमस्कार है। देवती देवते, देवताओं और देवतों में, राजाओं में सभी को, सभी राजे जो उसको नमस्कार करते हैं, वह किसी के आश्रय की उड़ीक नहीं रखता। सदैव काल तक राजाओं का महाराजा वही अकाल पुरख है। वह प्रभु किसी के लेखे में नहीं आता, उसका कोई भी भेख नहीं है, वो किसी को दिखाई नहीं देता, उसका वजूद तथ्यों में नहीं है, तत्वों में कोई भी उसका वजूद नहीं है। कहीं शिकारी होके मनुख धनुष के तीर की तरह शोभायमान हो जाता है, कहीं हिरण बन के चंगी तरह मोह जाता है, यानी कि हिरण की तरह सभी को मोह लेता है। तो स्त्री की तरह वह कहीं रूप धार के शोभ रहा होता है। उस परमात्मा को कोई भी तोड़ नहीं है, वो परमात्मा है। परमात्मा को मेरा नमस्कार है।
दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतनी ही जानकारी, कल फिर एक नए अध्याय के साथ मिलेंगे। यदि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगता है तो नीचे comment करके अपना सुझाव जरूर देना, क्योंकि यदि आपके धार्मिक भावनाओं को इस प्रकार के वीडियो से कोई आहत होती है तो नीचे comment करके बताइए, हम इस वीडियो को तुरंत हटा देंगे और आगे से इस प्रकार के वीडियो डालने के प्रति हम गुरेज करेंगे, क्योंकि ऐसे धार्मिक वीडियो से किसी धर्म की कोई आपत्ति नहीं हो सकती, परंतु इस प्रकार से कुछ निजी जानकारियां भी बाहर आ जाती हैं। तो इस प्रकार हम इस वीडियो को आज यहीं पे समाप्त करते हैं, कल फिर यहीं से शुरू करेंगे। यदि आपके comment होंगे और यदि आप चाहते हैं कि इससे आगे का जो पैराग्राफ है, आगे के शब्द है, आगे की व्याख्या है जो यहाँ पे लिखी है, मैं उसे आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बताऊं। तो चलिए आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। लास्ट में मैं आपको एक बात बताता हूँ कि यहाँ पे जो भगवती और खड़क कहा गया है वो परमात्मा को कहा गया है, परमात्मा के हाथ में पकड़ी तलवार को कहा गया है। गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने भी जो तलवार पकड़ी है उसको अपने हाथ में उसको खड़क कहा है, उसी को भगवती कहा है कि इस भगवती से मैं दुष्टों का नाश करता हूँ, और यही भगवती इसमें इतनी शक्ति है जो परमात्मा ने अपने हाथ में पकड़ी हुई है। तो चलिए आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, कल मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ।
दोस्तों, इस लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ इसके साथ जो बेल आइकॉन है उसे भी दबा लें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले।